हेलो दोस्तों, ऐसी solution यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए हम एक ऐसी जानकारी लेकर के आए हैं जो कि अगर आप वाइंडर हैं, इलेक्ट्रीशियन हैं, तो आपके बहुत ही ज़्यादा वो काम आ सकती है। दोस्तों, मोटर की वाइंडिंग करते समय, उसके तार का गेज करते समय, उसके तार को जब हमें डबल करना है, ऐसा करते समय हमें कई बार कई लोगों से पूछना पड़ता है और कई बार हम खुद ही अंदाज़ा लगा करके अपने मोटर की वाइंडिंग करते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको मैं सच बात बताऊँ कि मोटर की वाइंडिंग के अंदर अगर आपने थोड़ा बहुत आपने ऊपर नीचे उन्नीस बीस हुआ तो, तो चल जाएगा, लेकिन आपने अगर एक नंबर का ऊपर कर दिया या एक नंबर नीचे कर दिया तो आपकी मोटर या तो बैठने लग जाएगी या वो मोटर के अंदर एम्पेयर ज़्यादा आने लग जाएगा, वह मोटर गर्म होने लग जाएगी या तो वह लोड नहीं ले पाएगी जितना उसको लेना चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको, हमारे पास एक चार्ट है इमाइड कंपनी का, इसका मैं आपको रिव्यू देने वाला हूं, जिसकी मदद से अगर आप वाइंडिंग करेंगे मोटर की तो आपकी जो वाइंडिंग होती है बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाती है, बहुत ज़्यादा सरल हो जाती है। इस चार्ट की मदद से दोस्तों आप जो मोटर की वाइंडिंग कर रहे हैं उसके अंदर कितने नंबर तार लगा हुआ है, आप माइक्रोमीटर और इस चार्ट की मदद से अपने मोटर के अंदर जो तार लगी हुई है उसका आप गेज पता कर सकते हैं कि आखिर उसके अंदर कितने नंबर का तार लगा हुआ है। और दोस्तों दूसरी बात, इस चार्ट की मदद से आपकी मोटर के अंदर कितना नंबर का तार लगा हुआ है और अगर वह तार आपके पास नहीं है, उसके अलावा आप दूसरे किसी और तार से अगर वाइंड करना चाहते हैं, यानी कि डबल करना चाहते हैं या ट्रिपल करना चाहते हैं या फोरबल करना चाहते हैं, जैसा भी आप करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, क्या वो सही तरीका, तो इस चार्ट के अंदर वो दिया गया है। और दोस्तों इस चार्ट के अंदर वो फार्मूला भी है जिससे कि आप अगर वो फार्मूले का अगर आपके समझ में आ जाता है तो आपके पास इस तरह का कोई चार्ट अगर नहीं रहेगा तो भी आप किसी भी तार को सिंगल से डबल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं आपके साथ रामू प्रसाद और आप हैं मेरे चैनल ऐसी solution पर। आज इस चार्ट का रिव्यू करेंगे और जानेंगे कैसे हम इसको अपने काम में ले सकते हैं, एक वाइंडर अपने काम में ले सकता है। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है इमाइड कंपनी का चार्ट, वाइंडिंग वायर बनाती है कंपनी और इसका ये टेक्निकल डाटा है, ठीक है। और ये मतलब काफ़ी पुरानी कंपनी है, पहले इसका नाम जो कि शक्ति था, फिर इमाइड हुआ, शक्ति इमाइड, उसके बाद में इन्होंने सीधे इमाइड रख दिया अपना नाम, ठीक है। तो दोस्तों इसके अंदर सबसे पहले इस तार के नंबर लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं नीचे से लेकर के ऊपर तक दस नंबर से पैंतालीस तक, ठीक है। और उसके बाद इन्होंने जो है कि यहाँ पे नंगे तार का साइज़ का जो एम एम है वो लिखा हुआ है कि मतलब अगर आप तार को जला करके चेक करना है तो आप इसमें चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो एम एम आएगा आपका, फिर आपका ये आपका दस नंबर तार निकले अगर तीन point five two five M M आता है तो, ठीक है। और उसके बाद में इन्होंने cross sectional area of conductor in M M में लिखा हुआ है कि मतलब कितना एम एम पड़ेगा। अगर आप एम एम में नापते हैं दस नंबर का तार को तो ये आठ point three zero M M के आसपास पड़ेगा अगर आप एक तार को अगर एम एम में नापेंगे, ठीक है। और इसी तरह से अगर आप इस तार को दस नंबर तार को आप एक हज़ार मीटर तक कर देते हैं, एक हज़ार मीटर लंबा, तो आपका ये चौहत्तर किलो के आसपास हो जाएगा, ठीक है। चौहत्तर किलो एक सौ छप्पन ग्राम, ठीक है। और इसी तरह से आगे अगर बढ़ते हैं तो कंडक्टर रेजिस्टेंस ऑफ 20 सेल्सियस फॉर वन मीटर ओम, ठीक है। तो एक मीटर में कितने ओम आएंगे, कितना रेजिस्टेंस आएगा, उसको भी इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिख रखा है इन्होंने वार्निश करे हुए तार का ग्रेड टू, ठीक है, यानी कि दूसरे नंबर पे जब हम इसको चेक करते हैं, यानी कि पहले तो हम नंगे तार से चेक कर लेते हैं, नंगा तार जला करके, हैं, उसके बाद में अगर हमें कई बार होता है कि भाई ये वार्निश किया हुआ है या पॉलिश लगी हुई है वार्निश वाइंडिंग वायर के ऊपर में, तो उसको हमें चेक करना है तो उसका कितना एम mm आएगा। तो आप देखेंगे कि नंगे तार पे ऊपर अगर तीन पॉइंट टू फाइव एम एम आता है तो वही अगर पॉलिश किया हुआ तार रहेगा, वार्निश किया हुआ तार रहेगा, तो उसके ऊपर तीन पॉइंट सेवन फोर एम एम आएगा, ठीक है, माइक्रोम आएगा। तो इस तरह से इसका तार मतलब इधर से मतलब सारा का सारा ये आपका पॉलिश किया हुआ तार है, वार्निश किया हुआ, और इधर वाला जो भी है ये वाला हिस्सा ये आपका जला हुआ तार है, ठीक है। तो इसमें जला करके हम चेक करते हैं तो हमारा इस तरह से आता है। मैं आपको चेक करके भी अभी दिखाऊंगा, पहले आप ये देख लीजिए कि इसके अंदर क्या क्या है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों तार को सिंगल से डबल करने का जो कि तरीका दिया हुआ ये फॉर्मूला है। फॉर्मूला दोस्तों मेरे समझ में नहीं आया, इसलिए जो है कि मैंने जो है ना ये मतलब यहाँ पे सुराख कर दिया, टांगने वाला बना दिया था। इसकी ओरिजिनल कॉपी मैं आपको दे दूंगा, इसका जो फोटो है पूरा जो लिखा हुआ रहेगा यहाँ पे वो मैं दे दूंगा, अगर आपको समझ में आया तो समझ लीजिएगा, ठीक है। बाकी जो है कि इसके बाद में इन्होंने जो कि यहाँ पे ये सब जो दे रखा है, ये तार का नंबर दिया हुआ है कि कितना नंबर बनता है कितना नहीं बनता है। दोस्तों इधर भी कुछ लिखा हुआ है, तो ये मेरे काम में नहीं आया, मैंने इसको काम में नहीं लिया क्योंकि मुझे समझ में नहीं आया क्या चीज़ है ये, ठीक है। सीधे सीधे बाइंडिंग करना होता है मुझे, तो मैं सीधे अपना जो है कि इसका मैं इस्तेमाल करता हूँ। ग्यारह नंबर से लेकर के आप चौबीस नंबर तक तार अगर आप आपके पास में है तो उसको सिंगल से डबल या ट्रिपल फोरबल कैसे कर सकते हैं, वो फॉर्मूला यहाँ पे मतलब इन्होंने नोट करके मेंशन करके रखा हुआ है। तो मैं इसको बहुत ही आराम से ले लेता हूँ। देख सकते हैं इसके अंदर ग्यारह नंबर की अगर आपके पास तार है और मोटर में जाने में वो दिक्कत करती है तो उसको आप पंद्रह नंबर की दो तारें और एक नंबर सत्रह नंबर की एक तार लेकर के, यानी कि डबल पंद्रह और सत्रह लेकर के आप ग्यारह नंबर तार बना सकते हैं, जो कि आपकी मोटर की जो वाइंडिंग है वो बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है। इसी तरह से दोस्तों आप आगे बढ़ेंगे तो तेरह नंबर की, साढ़े तेरह, चौदह नंबर, साढ़े चौदह नंबर, पंद्रह नंबर, मतलब इसी तरह से चौबीस नंबर तक आप सभी तारों को मतलब सिंगल से डबल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। और असली माल की अपनी ये पहचान बताते हैं आगे चल के, इन्होंने कुछ नियम बना बता रखे हैं कि कैसे आपको चेक करना है कि हमारा माल आपका जो इमाइड का आप ले रहे हैं उसके ऊपर स्टिकर में क्या क्या आपको दिखना चाहिए, वो सब इन्होंने इसके ऊपर दे रखा है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये चार्ट काम करता है। वैसे मेरे हिसाब से एक motor winding करने वाले के लिए केवल ज़्यादा नहीं, बस ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। और इधर जो ये जो तार गेज करने के जो तरीका है ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। मतलब अगर micrometre आपके पास है तो ये चार्ट आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, बहुत क्लियर मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। और नहीं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ पर जा करके हमारे टेलीग्राम से उसकी फ़ोटो जो है कि डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये है इसके कुछ मतलब रिव्यू। चलिए मैं आपको इसका तार कैसे चेक करते हैं अब वो बता देता हूँ कि आपको जो motor winding की वायर होती है जले हुए तार को और वार्निश किए हुए तार को कैसे चेक करते हैं वो आपको हम बता देते हैं। तो दोस्तों चलिए अब आपको micrometre से हम चेक करवा देते हैं कि आखिर इसके जो चार्ट है इसको हम micrometre से चेक करते हैं तो कैसे हमें पता चलता है कि कितने नंबर का तार हमारे मोटर के अंदर लगा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको पहले इसके micrometre के बारे में बता देता हूँ। देखिए जैसे कि आपका जीरो पे है ये, ठीक है। तो जैसे एक बार ये घूम जाता है पूरा लेकर के, यहाँ से लेकर के ए यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक आ गया। तो इसको कहते हैं कि 50 माइक्रोम या 50 पॉइंट कह सकते हैं, ठीक है। तो ये 50 माइक्रोम हो गया, एक बार जीरो से लेकर के यहाँ तक आ जाता है तो। और उसके बाद में अगर ये यहाँ से यहाँ से अगर ऐसे कम होगा तो यानी कि पचास पाँच पॉइंट ये कम हो गया, ठीक है। इसी तरह से अगर ऐसे हो गया तो मतलब ये जितना आ रहा है, ये चालीस आ रहा है तो ये पैंतीस आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये कम होते चला जाता है। तो ये इसका तरीका है इसको चेक करने का, ठीक है। तो आपका जो कि कितने माइक्रोम होता है, जितना पीछे जाएगा, ये मान लीजिए एक बार घूम गया है तो 50 और दूसरी बार अगर घूम गया तो 100, ठीक है, 100 हो गया। उसके बाद अगर आगे आता तो 5 हो जाएगा, और आगे आता है 10 हो जाएगा, यानी कि 110 हो जाएगा। तो इस तरह से इसको चेक किया जाता है। तो चलिए मैं आपको तार चेक करके दिखाता हूँ कि इसके अंदर मतलब कैसे तार को चेक करते हैं, वार्निश करे हुए तार को और जले हुए तार को कैसे चेक किया जाता है। चलिए आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमने एक तार ले रखा है, ये है, ये कितने नंबर का है हमें नहीं मालूम है। और यहाँ पे ये हमने तार को जो है कि आगे का जो सिरा है वो हमने जला लिया है, देख सकते हैं। और इधर में जो है कि पॉलिश लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पॉलिश लगा हुआ, वार्निश किया हुआ है। तो दोनों तारों को मतलब आगे से इधर से भी और इधर से भी चेक करेंगे क्या डिफरेंट आता है, आप भी देखिएगा, ठीक है। तो चलिए पहले हम वार्निश किए हुए तार को हम चेक करेंगे। माइक्रोमीटर को आप ध्यान से देखिए, देखिए जीरो पे है ये, थोड़ा सा आगे जा रहा है। इसी तरह से हमें नाम मानना है कि थोड़ा सा आगे ही है ये, ठीक है। तो जीरो होने के बाद में भी आप देखेंगे कि तार हमारा अंदर नहीं जा रहा है, तो कितना बार जाता घूमेगा ये हमारा माइक्रोमीटर, देख सकते हैं आप। तो देखिए एक बार घूम गया फिर भी हमारा तार इसके अंदर नहीं जा रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा और बढ़ाएंगे इसको हम, ये अब हमारा तार अंदर चला गया, यानी कि उसके बाद में हम इसको दबाएंगे, यहाँ से इस हिस्से को दबाना है, यहाँ से कभी भी आपको माइक्रोमीटर नहीं दबाना है, ठीक है। तो यहाँ से दबाना है, तो इस तरह से आप करेंगे तो आप देख सकते हैं ये आपका जो है कि पैंसठ, यानी कि पचास से लेकर के साठ है, साठ और पंद्रह, यानी कि पचास और पंद्रह पैंसठ हो रहा है। और पैंसठ से थोड़ा सा आगे है, जो कि हमारा मीटर पहले से ही आगे था ये, तो हमें इतना नहीं मानना है, हमें केवल ये छियासठ ही मानना है। तो छियासठ माइक्रोम आने पर कितना नंबर तार बनेगा ये हम इस चार्ट के अंदर देखेंगे, ठीक है। वार्निश करे हुए तार का साइज इस तरह से आएगा, तो दोनों ए पॉइंट ये भी आएगा ये भी आएगा, मतलब कुछ भी साठ भी आ सकता है इकसठ भी आ सकता है। तो अभी हमारा छियासठ आया है, हैं तो छियासठ आने पर आपका कितना नंबर तार बनेगा, यहाँ से आप देखेंगे ऐसे करके इस लाइन में आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे ये तेईस नंबर तार बन रहा है, ठीक है। और तेईस नंबर तार यानी कि पॉलिश लगा हुआ तार छियासठ है, तो इसका मतलब है कि जले हुए तार का, यानी कि हमने जो आगे वाला हिस्सा जला रखा है तो उसको इकसठ आना चाहिए। तो चलिए इसको चेक करते हैं, देखते हैं कि आगे वाला हिस्सा जो हमने जला रखा है वो कितना आ रहा है। तो ये हिस्सा जो है कि आगे वाला हमने जला लिया है, ठीक है, ये मतलब इधर का हिस्सा जला हुआ नहीं है और लेकिन इधर वाला जला हुआ है। तो जले हुए हिस्से को हमें चेक करना है इस माइक्रोमीटर से, तो इसको भी हमें इसी तरह से चेक कर लेना है। तो देख सकते हैं ये जो कि 50, मतलब ये जीरो वाला लाइन है, अगर यहाँ पे होता तो 50 होता, लेकिन ये 5 और 5 10, यानी कि 10 पॉइंट आगे हुआ है, यानी कि 50 10 60 हो रखा है। तो यानी कि ये साठ पॉइंट आ रहा है, यानी कि साठ माइक्रोम आ रहा है, हमारे माइक्रोमीटर बता रहा है। तो साठ माइक्रोम हो चाहे इकसठ हो, मतलब साठ इकसठ के आसपास होता है तो आपका जो कि ये तेईस नंबर ही बनेगा। तो देख सकते हैं इस तरह से इसके अंदर हमारा अंदर 60 आ रहा है micrometre में और चार्ट के अंदर हमारे इकसठ है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं कि चार्ट में इकसठ है और यहाँ पे 60 है, तो इतना डिफरेंट आखिर कैसे आया? तो फ्रेंड्स ये जो चार्ट है हमारा, ये कंपनी जब अपना तार बनाती है तो एक्यूरेट बनाती है, और जो लोकल कंपनियाँ या अलग-अलग कंपनियों की अगर आप वाइंडिंग वायर लेकर के आते हैं तो उसके अंदर इतना डिफरेंट रह जाता है। कई कंपनियाँ जो तार खिंच जाती है ज़्यादा, या उसके ऊपर पॉलिश वगैरह ज़्यादा लगा के उसको पूरा किया जाता है, मतलब कई तरीके से उसको पूरा किया जाता है। लोकल और कंपनी के अंदर यही डिफरेंट होता है कि एक्यूरेसी कम मिलती है लोकल का तारों के अंदर। तो इस तरह से दोस्तों हमारा तार चेक हो जाता है। इस चार्ट की मदद से हमें पता चल जाता है कि हमारे मोटर के अंदर कितने नंबर तार लगी है। चाहे आप जले हुए तार का चेक करें, चाहे आप पॉलिश किए हुए तार का यानी कि वार्निश के लिए किए हुए तार का चेक करें, ये चार्ट आपको दोनों में काम आएगा। और इससे आप तार को डबल और सिंगल भी कर सकते हैं। अगर आपके मोटर के अंदर डबल तार लगी हुई है, हैं, सत्ताईस और अट्ठाईस लगा हुआ है, तो उसको आप चौबीस नंबर कर सकते हैं अगर आप डाल सकते हैं तो। नहीं, जैसे आपको आसान पड़े वैसा आप वाइंडिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी आज की ये वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आप इस चार्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में है, वो आपको जो कि दो दिनों के बाद मिलेगा, क्योंकि आप सबको ताकि मिल जाए, सब लोग वीडियो देख लें, उसके बाद उसको मैं डालूंगा। बाकी बाद में भी डालता रहूँगा, जो भी मांगता रहेगा तो वो टेलीग्राम पर मिलेगा आपको। कैसे मिलेगा, हमारे टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसको आप जाके ज्वाइन होइए। ज्वाइन होने के बाद में दो दिन के बाद में इस वीडियो के अपलोड होने के आपको चार्ट की फोटो वहाँ से आपको मिल जाएगी, आप उसको सेव कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों आने वाली आगे की और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय सिया राम।